प्रिय दर्शकों नमस्कार। RSP की ओर से आप सभी को गणतंत्र दिवस की हार्दिक शुभकामनाएं। चल रहे कोविड महामारी के मद्देनज़र आपसे अनुरोध किया जाता है कि कोविड उपयुक्त व्यवहार का पालन अवश्य करें, जैसे कि मास्क पहनना, नियमित रूप से हाथ धोना, उचित शारीरिक सामाजिक दूरी बनाए रखना और भीड़-भाड़ वाली जगहों से बचना। आइए सुनते हैं आज के मुख्य समाचार। SAIL राउरकेला इस्पात संयंत्र द्वारा देशभक्तिपूर्ण उत्साह के साथ तिहत्तरवां गणतंत्र दिवस का पालन। SAIL RSP के बोलानी खदान में दीर्घकालीन सेवा पुरस्कार वितरण समारोह आयोजित। और आज़ादी का अमृत महोत्सव की कड़ी में आज के व्यक्तित्व हैं डॉक्टर देवी प्रसन्न पटनायक। अब समाचार विस्तार से। SAIL राउरकेला इस्पात संयंत्र RSP द्वारा 26 जनवरी 2022 को देशभक्तिपूर्ण उत्साह के साथ राष्ट्र का तिहत्तरवां गणतंत्र दिवस का पालन किया गया। सेक्टर 6 के इस्पात स्टेडियम में आयोजित समारोह में RSP के कार्यपालक निर्देशक खान श्री ए के कुंडू ने राष्ट्र ध्वज फहराया और सीआईएसएफ दल की सलामी ली। समारोह का आयोजन कोविड 19 से संबंधित सरकारी दिशा निर्देशों के अनुपालन के साथ आधिकारिक मर्यादा सहित किया गया। कार्यपालक निर्देशक वर्क्स श्री एस आर सूर्यवंशी, कार्यपालक निर्देशक परियोजनाएं श्री ए के प्रधान, कार्यपालक निर्देशक कार्मिक एवं प्रशासन श्री पी के शतपथी, मुख्य महाप्रबंधक प्रभारी सामग्री प्रबंधन एवं विपणन श्री सी आर महापात्र, मुख्य महाप्रबंधक प्रभारी वित्त एवं लेखा श्री ए के बेहोरिया, मुख्य चिकित्सा अधिकारी प्रभारी चिकित्सा एवं स्वास्थ्य सेवा डॉक्टर बी के होता, डीएमएस की कार्यकारी अध्यक्षा श्रीमती इंद्राणी कुंडू एवं डीएमएस की उपाध्यक्षा डॉक्टर श्रीमती सुमिता शामल और RSP के कई अन्य वरिष्ठ अधिकारी इस अवसर पर उपस्थित थे। इस शुभ अवसर पर RSP कर्मी समूह को बधाई देते हुए श्री कुंडू ने कहा, हमें राउरकेला इस्पात संयंत्र में भी कई क्षेत्रों में अपने देश की सेवा करने का आत्मसंतोष मिला है।
पुलों से लेकर इमारतों तक, सुरंगों से लेकर टैंकों तक, जहाज़ों से लेकर वाहनों तक और पाइपलाइनों से लेकर रेलवे वैगनों तक हमारे द्वारा बनाया गया स्वदेशी इस्पात पिछले छह दशकों से अधिक समय से भारत के भविष्य को गढ़ रहा है और मेक इन इंडिया विजन में अपना आत्म, अपना मजबूत योगदान दे रहा है। प्रयासों के विभिन्न क्षेत्रों में संयंत्र की उपलब्धियों के बारे में विस्तार से बताते हुए श्री कुंडू ने कहा, कोविड से उत्पन्न कठिन चुनौतियों के बावजूद हमने कैलेंडर वर्ष 2021 को शानदार रूप से समाप्त करने के साथ सभी प्रयासों में उत्कृष्ट प्रदर्शन किया है। सफलता के नए आयाम पाने की हमारी चाह महामारी के बावजूद कम नहीं हुई और हमने पिछले वर्ष उत्पादन, उत्पादकता, तकनीकी आर्थिक व्यवस्था और लाभप्रदता में उत्तमता के नए शिखरों को छूने में सफल रहे। इस्पात संयंत्र ने वर्ष के दौरान 100 मिलियन टन हॉट मेटल उत्पादन के ऐतिहासिक कीर्तिमान को पार करते हुए इस्पात उद्योग के संभ्रांत परिवार में शामिल हो गया है। हॉट मेटल, क्रूड स्टील और सेलेबल स्टील का उत्पादन अब तक के उच्चतम स्तर पर पहुंच गया, जबकि विशिष्ट ऊर्जा खपत में आई कमी भी उपलब्धि रही है। अत्याधुनिक हॉट स्ट्रिप मिल दो से रोलिंग की शुरुआत हम सभी के लिए एक महत्वपूर्ण अवसर था। उन्होंने उत्कृष्टता के लिए SAIL निगमित पुरस्कार 2021 के तहत सर्वश्रेष्ठ एकीकृत इस्पात संयंत्र का खिताब जीतने के लिए टीम RSP को बधाई दी। उन्होंने सुरक्षा पर भी जोर दिया और कर्मी समूह से सतर्क रहने और संयंत्र में सुरक्षा तंत्र को मजबूत करने का आग्रह किया। कार्यपालक निर्देशक खान ने अपने समापन शब्दों में कहा, परिदृश्य कठिन है और लेकिन RSP कर्मी समूह हमेशा से अपने लचीलेपन के लिए जाने जाते हैं। हमारे पास हर चुनौती का डटकर मुकाबला करने और विजयी होने का ट्रैक रिकॉर्ड है। आइए हम सब मिलकर सभी बाधाओं को लांघते हुए एक उज्जवल और सफल भविष्य की ओर बढ़ें। भारत हमसे यह चाहता है और हम अपने मातृभूमि के लिए इसे अवश्य पूरा करके रहेंगे। बाद में श्री कुंडू ने स्टेडियम में आयोजित चित्रकला प्रदर्शनी इस्पात वर्णाली का उद्घाटन किया। उन्होंने सभी गणमान्य व्यक्तियों के साथ प्रदर्शनी का भ्रमण किया और प्रदर्शित चित्रों की सराहना की। उल्लेखनीय है कि सेक्टर 20 के इंडोर स्टेडियम में RSP द्वारा आयोजित एक दिवसीय चित्रकला कार्यशाला में इस्पात शहर के 15 नामी कलाकारों द्वारा चित्र बनाई गई। दीपिका महिला जागृति संस्थान सेक्टर दो में आयोजित एक और छोटे समारोह में कार्यकारी अध्यक्षा श्रीमती इंद्राणी कुंडू ने राष्ट्रीय झंडोत्तोलन किया। डीएमएस की उपाध्यक्षाएं श्रीमती हर्षला सूर्यवंशी, डॉक्टर श्रीमती सुमिता सामल, श्रीमती हिरणमयी सतपति तथा सचिव डीएमएस श्रीमती नमिता महापात्र तथा संगति के अन्य सदस्य उपस्थित थे।
SAIL राउरकेला इस्पात संयंत्र के बोलानी आयरन खदान में हाल ही में एक दीर्घकालीन सेवा पुरस्कार वितरण समारोह आयोजित किया गया। मुख्य महाप्रबंधक श्री जॉयदेव चट्टोपाध्याय ने कंपनी में 25 वर्ष की सेवा प्रदान करने वाले सैंतीस कर्मचारियों को मान्यता प्रमाण पत्र प्रदान किए। इस अवसर पर विभाग के अन्य अधिकारी एवं कर्मचारी उपस्थित थे। उल्लेखनीय है कि कंपनी में 25 साल की सेवा पूरी करने वाले कर्मचारियों को उनकी प्रतिबद्ध सेवा के सम्मान स्वरूप हर साल दीर्घकालीन सेवा पुरस्कार प्रदान किया जाता है। इसमें प्रशस्ति पत्र और प्रतीक उपहार के रूप में एक स्टेनलेस स्टील डिनर सेट शामिल रहता है। आज़ादी का अमृत महोत्सव समारोह के तहत SAIL राउरकेला इस्पात संयंत्र ओडिशा के कुछ प्रसिद्ध और कुछ कम जाने माने प्रतिष्ठित हस्तियों पर समाचारों की एक कड़ी प्रस्तुत कर रहा है। आज के व्यक्तित्व हैं डॉक्टर देवी प्रसन्न पटनायक। 14 मार्च 1931 को तिगरिया कटक में जन्मे डॉक्टर पटनायक एक लेखक और अंतर्राष्ट्रीय ख्याति के भाषाविद हैं। ओडिया भाषा में अपने भाषाई शोध कार्य के लिए विदेशों में सम्मानित उन्हें एक आदर्श साहित्यिक आलोचक के रूप में जाना जाता है। वह भारतीय भाषाओं के केंद्रीय संस्थान मैसूर के संस्थापक निर्देशक थे। उनकी रचनाओं में सहजता और यथार्थवाद की विशेषता है। उनकी उल्लेखनीय रचनाओं में उड़िया भाषा और भाषा विज्ञान, उड़िया भाषा पर एक उपयोगी पाठ है। ओडिया भाषा के संवर्धन में उनके योगदान के लिए उन्हें कई पुरस्कारों और सम्मानों से सम्मानित किया गया है। उन्हें भारत के संविधान की आठवीं अनुसूची में बोडो भाषा को औपचारिक रूप देने और जोड़ने में उनके योगदान के लिए उन्नीस सौ सत्तासी में पद्मश्री प्राप्त हुआ। उन्होंने शास्त्रीय भाषा का दर्जा हासिल करने के लिए ओडिया भाषा का नेतृत्व करने में भी प्रमुख भूमिका निभाई। आज के हिंदी समाचारों में बस इतना ही। नमस्कार।